हेलो एवरीवन, अगर आपकी थोड़ा सा चलने पर, बोलने पर या फिर सीढ़ियों पर चढ़ने पर आपकी सांस फूल जाती है और सांस फूलने से आपकी छाती में भी दर्द हो जाता है तो आज मैं आपके लिए लेकर के आई हूँ बहुत ही अच्छा कारगर घरेलू उपाय। अगर आप इसे कुछ दिन कर लेंगे तो आपकी सांस फूलने की जो समस्या है वो बिल्कुल जड़ से समाप्त हो जाएगी। तो उसके लिए हमें करना क्या है फ्रेंड्स, हमें लेनी है पाँच के लहसुन की कलियाँ। और इस रेमेडी से ही हम आज आपको सांस फूलने की समस्या का समाधान बताएँगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं ऐसी ज्ञानवर्धक वीडियो अपने चैनल पर डालती रहती हूँ और आपको मेरी सारी वीडियो की जानकारी मिलती रहेगी। ये हमें पांच लहसुन की कलियाँ लेनी है। तो फ्रेंड्स, अगर आप थोड़ा सा चलने पर, बोलने पर या फिर सीढ़ियों पर चढ़ने पर आपकी सांस बहुत ज़्यादा फूल जाती है और जैसे ही आपकी सांस फूल जाती है फिर आपकी छाती में भी दर्द हो जाता है। तो फ्रेंड्स, ये जो आपकी समस्या है पूरे तरीके से बिल्कुल ठीक हो जाएगी। आपको इसका इस्तेमाल करना है लगभग पंद्रह दिन लगातार आप इसके इसे यूज करेंगे तो आपकी जो ये समस्या है पूरी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, ये जो लहसुन की कलियाँ हैं, हमें एक चाकू लेना है और चाकू से इस तरह से इसमें ऐसे इनको ऐसे गूंथ लेना है। तो इस तरह से फ्रेंड्स हम जो ये लहसुन की कलियाँ हैं इनका बिना छिलका उतारे ही चाकू में ऐसे हम इनको डाल देंगे। तो इस तरह से इनके इस तरह से हमें करना है। और अब चलिए अब हम इनको गैस को ऑन करके इन्हें अच्छे से भून लेंगे। इस तरह से अगर हम इन लहसुन की कलियों को भूनते हैं तो लहसुन की कलियां हमारी जलेंगी नहीं और अंदर से बहुत ही अच्छी भुन जाएंगी, अंदर तक बहुत अच्छी भुन जाती हैं। यही तरीका अपनाएं जब भी आप लहसुन की कलियों को भून करके यूज करना है फ्रेंड्स, क्योंकि ये हमारे एक तो कोलेस्ट्रॉल को कम करेगी, कोलेस्ट्रॉल की वजह से भी हमारी सांस फूल जाती है, हमारे खून को पतला करके और हमारे शरीर में एनर्जी देगी और जो हमारा फैट यानी मोटापा है उसे कम करेगी, जिसकी वजह से हमें थोड़ा सा चलने पर, बोलने पर सांस फूल जाती है। तो जो लहसुन की कलियां होती है ये हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है फ्रेंड्स। तो आपको सुबह सुबह ये पांच लहसुन की कलियों को इस तरह से भून करके लेना है फ्रेंड्स, और आप पंद्रह दिन इसे करके देखिएगा, आपकी जो सांस फूलने की समस्या बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। उसके साथ साथ आपके जोड़ों के दर्द, घुटनों के दर्द, आपका मोटापा वो भी धीरे धीरे चला जाएगा। ये बहुत ही अच्छा कारगर घरेलू उपाय है, आजमाया हुआ है। एक बार आप भी ज़रूर यूज करके देखिएगा फ्रेंड्स। पंद्रह दिन इसे इस्तेमाल करने के बाद आपको खुद पता लग जाएगा कि जो आपकी समस्याएं हैं वे पूरी तरीके से ठीक हो जाएंगी।
ये आपके सांस फूलने की समस्या तो बिल्कुल ठीक करेगा ही, उसके साथ साथ आपके जोड़ों के दर्द भी बिल्कुल दूर करेगा। आपके शरीर में जैसे जगह जगह पर आपको बहुत ज़्यादा दर्द रहता है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा और आपका मोटापा भी कम होता चला जाएगा। तो इसे आपको फ्रेंड्स सुबह सुबह एक गिलास गर्म पानी के साथ इसे लेना है। जैसे कि आजकल गर्मी है तो आपको ज़्यादा गर्म पानी नहीं लेना है, बस थोड़ा सा हल्का सा गुनगुना पानी लेना है और उसके साथ इन्हें अच्छे से छील करके, क्योंकि जो ये छिलका है बहुत जल्दी उतर जाता है क्योंकि हमने इन्हें को भून लिया है और इस तरह से छिलके सहित भूनने से ये अंदर से बहुत ही अच्छी भुन जाती है। तो ऐसे ही करके देखना है फ्रेंड्स, आपका जो सांस फूलने की समस्या बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो आपको मेरी ये होम रेमेडी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना फ्रेंड्स। और ये पांच लहसुन की कलियाँ आप पंद्रह दिन इस्तेमाल करके देखिएगा, आपकी सांस फूलने की समस्या बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। ये आजमाया हुआ घरेलू उपाय है, तो मैं आपको सारे उपाय ऐसे बताती हूँ जो खुद पर आजमाती हूँ। तो अब चलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, सबको मेरी नमस्ते।